सर टीचर भी तो मस्त हैं हे हे बॉआई अरे वाँ हम तो को मस्त दिखाई दे रे रे कला पिछी भी वरलब टीचर को मस्त कहने के जुडम में तुमको क्याद की सजा हो सकती है को सब को वेरी गुड मॉर्निंग तो आगे सायद बात हो रही थी हम लोगों की impersonal account के ऊपर impersonal account यह रहा आपके सामने impersonal account और मेरे बच्चों impersonal account किसको कहते हैं तो वह account यानि की account which is not personal जो personal नहीं है वो impersonal है यानि व्यक्ति और संस्था को अलग कर दो तो इस धरती पर जितने भी account बचे वो सारे के सारे impersonal है मेरे बच्चों बात समझ में आ गई ना इस व्यक्ति और संस्था को अगर हटा दो इस धरती पर जितने भी account है उसमें से अगर व्यक्ति और संस्था को हटा दो यानि personal account को हटा दो जितने भी account बचे वो सब के सब impersonal account होंगे मेरे बच्चों और मुझे लगता है ये बात आप लोग समझ गए होंगे impersonal account समझ गए और आगे जाकर impersonal account को कितने भागों में माटा गया दो भागों में माटा गया टू टाइपस ओफ impersonal account एक real और दूसरा nominal clear है और मेरे बच्चों real account हम लोग पढ़ना शुरू किये थे और इसके बारे में हम लोग लिखी रहे थे कि सायद वीडियो कट गया था या ऐसा कुछ हुआ था ये बताओ कि यहाँ पर real account यहीं से start किया जाएगा चलो बच्चों जल्दी से आते हैं real account पर मेरे बच्चों इस सब्द को जरा गौर से देखिए इस सब्द को जरा गौर से देखिए क्या लिखा हुआ है real account real का मतलब मेरे बच्चों क्या होता है अगर मैं आप लोगों से पूछूंगा कि real का मतलब क्या होता है बच्चों तो सायद आप लोग कहेंगे real का मतलब वास्तविक जो वास्तव में है जो वास्तव में है वो real है तो मेरे बच्चों simple सा चीज है जो वास्तव में है इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब है कि जो जो जिसका physical existence है जो दिखाई देता है अगर कोई चीज वास्तव में है जैसे हम और आप वास्तव में होते हैं कहीं पर है तो दिखाई देते हैं ना भाई हम लोगों का existence होता है न हम लोग अपने सरीर से रहते हैं वा कोई हम लोगों कोई सकता है एक प्रकार से हम लोगों का physical existence होता है भाई तो तो real का मतलब वास्तविक जो है, उसे हम लोग real कहते हैं, तो account other than personal account having physical existence, जो ऐसा कोई account, जो personal तो है नहीं, पहली बात तो व्यक्ति और संस्था नहीं है, पहली बात क्या नहीं हो, व्यक्ति और संस्था नहीं हो, यानि other than personal account, मेरे बच्चों ध्यान से देखिएगा, क्या कुछ अस्तित्व है, उसका कुछ value है, physical existence का मतलब उसका कुछ value है, बुल्य है, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, real कहेंगे, real का मतलब वास्तविक, जो वास्तव में है, उसे हम लोग real कहेंगे, real, बात समझ में आगे, क्या बोला मैंने, तो ऐसा कोई account, जो personal account नहीं हो, पहली चीजे हैं, जैसे building है, land है, machinery है, cash है, बहुत सारी चीजे आपको real में दिखती है, तो आप किसी दुकान को imagine करो मेरे बच्चो, आप सोचो, किसी business, किसी showroom के बारे में सोचो, तो पहले तो आपको व्यक्ति दिखता है, तो व्यक्ति को side कर दो, व्यक्ति को side करके आपको जो भ लगे होते हैं, पंके लगे होते हैं, lighting लगी होती है, rake लगा होता है, counter लगा होता है, बहुत सारी चीज़ें होती है, व हो सब कुछ real है, आद्मी को side करके उस दुकान का staff मत गिनना, तुकान का honor मत गिनना, आद्मी को side कर दो, क्वो Quindi Personal account है मेरे बच्चो, आद्मी को side करके तुम अगल बगल देखो, फूरा इसे इसे, देखो दुकान में हर चीज देखो भाई, तुमको जो दिखता है वो real है, समझ में आ गया क्या, किसी दुकान का कलपना किया रेक़ था सब, किसी भी दुकान का किसी व्यापार का कलपना करो और उसके बाद उसमें व्यक्ति को side करके कल जो भी तुम देख सको वो सब real है क्या आप लोग समझ पाए मेरे बच्चों क्या आप सब लोग समझ पाए real का मतलब real का मतलब समझ में आ गया very good, बहुत अच्छी बात है अब यहां पे इसके बादे में एक और point लिखेंगे मेरे बच्चों बहुत अच्छी बात है चलिए इसके बादे में एक और point लिखेंगे मेरे बच्चों, यहीं से notes को continue करते है KCC का bench decks very good, चलो बहुत अच्छी बात है अब सुनो, यहां से आज का notes लेते हैं is known as real account क्या आप लोग समझ पाए बताइए, अभी आप में से किसी ने का किस ने का था आसाय आर्या ने का आसाय आर्या ने का KCC का bench decks तो आसाय मुझे यह बात बताओ कि क्यों KCC का asset नहीं है क्या वो asset नहीं है बाकि तुमको light, camera, action पता नहीं क्या-क्या, sorry, action नहीं जो भी दिखता है मतलब जो भी लगा हुआ है वो सब, मतलब जितना भी चीज है वो सब तुमी लोगों के लिए है तो यह बताओ, वो सब क्या है asset है कि नहीं तो हम यह आसान भासा में क्या सकते हैं कि नहीं कि asset account जितने भी है यानि asset से related जितने भी account है मेरे बच्चों वो सब के सब deal account है हम क्या सकते हैं कि नहीं क्या सकते हैं बतादो मेरे बच्चों रटना नहीं है रहे, समझना है asset से related जितने भी बतलब हम आसान कर दिए जितना भी एह एक इस है जितने भी समपत्या है व सब इस हर Еक चीज समपत्य रही हमारा प्रोप्राटी नहीं जितना बी speaks बचा हुआ है वह सब कही नहीं क्या है हमारे समपत्ति है तो इसलिए जितना भी एसाट Edwards तुम्हारे यह क्या है, real account है मेरे बच्चों, और मुझे लगता है कि आप लोग real account समझ गये होंगे, एक पर सभी बच्चों के comment शाहिए, क्या आप लोग real account समझ पाए बच्चों, very good, बहुत अच्छी बात है, और मेरे बच्चों एक बात बताओ, क्या मैंने तुम लोगों को chapter number 2 में ही पढ़ा दिया था, asset दोते रहके होते हैं, current, fix, fix दोते रहके, tangible, intangible, यह सब तुम लोग पहले से ही जानते हो की नहीं जानते हो, बताओ, जल्दी से बतातो, यह सब चलिए, कुछ examples लिख लेते हैं, अपने notes में कुछ example लिख लीजिए, जैसे land and building account, plant and machinery account, furniture account, goodwill account, chaos account, अब कहीं भी अगर आपको asset दिख जाए, etc, कहीं भी आपको कोई भी asset account दिख जाए, तो आप समझ लेना कि वो कौन सा account है, वो real account है मेरे बच्चों, क्या आप सभी समझ गए क्या, सर वीडियो रुक के आ रहा है, सत्यम ने का वीडियो रुक के आ रहा है, गोँआ नेटवर्क का इसू होगा, इसलिए वीडियो रुक के आ रहा है, मेरे बच्चों और भी बच्चों का रुक के आ रहा है क्या, और सारे बच्चे कमेंट करना, आगी सारे ब 4K resolution में पढ़ते हैं, HD quality में हम लोग पढ़ते हैं, normally बच्चों का रहता है कि cinema और web series देखेंगे HD quality में है और पढ़ाई करेंगे zoom पर lower quality में, लेकिन अपने लोगों का ऐसा नहीं है, अगदम full HD 4K में पढ़ाई करना है, cinema देखना है अगदम घटिया quality में, है ना, सो इस तरीके से हम लोगों का विचार धारा है, तो थोरा सा कोशिस करो, थोरा manage करो, और अब हम कहां थे, तो मेरे कहने का मतलब ये है, अचा-चा, निसान्त जा बोल रहा है, ये सर हम tower पे बैठे है, 10K quality में, चलो अच्छी बात है, ऐसा ही एकदम ठीक हो गया, चलो अच्छी बात है, देखो सत्यम का भी उधर ठीक हो गया, एको tower पे बैठे पढ़ रहा है, ठीक है, ऐसा ही पढ़ो, जहां जिसको जहां जगह मिला, वहीं पढ़ लो, तो कहने का आर्थ ये है, कि land, खाली देखना tower पर से गिरना मत है, एकदम पकरे रहो, तो हम क्या बोल रहे थे, कि यहां देखो, जितने भी assets है, चाहे वो tangible हो, चाहे intangible हो, भाई, कहीं से भी कोई भी asset है, वो कौन सा होगा, वो sir, real account ही होगा, मेरे बच्चों, real account का doubt clear है कि नहीं, जल्दी बताओ, किसी को real account पढ़ा दोगे कि नहीं, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, मजा नहीं आ रहा है, कमेंट नहीं करोगे, तो मजा नहीं आएगा ना, real account किसी को भी बता दोगे, very good, चलो अच्छी बात है, सर आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर सर अब हम लोग चलते हैं, यह तो होगया, real account, अब मेरे बच्चों, B, B है हम लोगों का nominal account, मेरे बच्चों, nominal account में पहले कुछ बातों को लिखो, account related with income and expenditure or profit and loss is known as nominal account example salary account, rent account, discount account, commission account, interest account, basis account, bad dates account, bad dates recovered account, ETC. पेड़े बच्चों सुनो ध्यान से, सुनो गौड से दुनिया वालों, जब तुम KCC का कलपना कर रहा था, अब जूकि KCC को ही तुम लोगों ने मुद्दा बना लिया है तो इसी को लेकर के हम लोग चलेंगे, तो जब तुम KCC का कलपना कर रहा था, तो जैसे ही तुम गेट पे आओगे, और गेट के अंदर इन करोगे, तो सबसे पहले दिखूंगा मैं, मैं दिखूंगा, है ना, सुनो गौड से KCC वालो, very good, बहुत अच्छा, तुम लोग का presence of mind क्या कमाल का है, मतलब तुम लोग कोई कांड करने के लिए पैदा हुआ है, मतलब हमको सच में लगता है, इतना गजब का presence of mind किसका होता है, पूरे दुनिया में कहीं पे नहीं है भाई, इसलिए कहा गया हम बिहारी, सब पे भारी, है ना, तो मेरे बच्चों, अब ध्यान से देखना, अब पहले सुनो, जब मैं खरा होंगा, लाठी लेके होएं गेट पे खरा रहूँगा, और जैसे आओगे एक-एक लाठी देता रहूँगा तुम लोगों को, तो मेरे बच्चों मैं क्या हो गया, मैं हो गया personal account, मैं क्या हो गया personal account, और जैसे ही तुम फिर अगल बगल देखोगे, तो साइथ तु जब तुम वो सब देखोगे, तो वो सब के सब क्या हो जाएंगे, वो जो bench, dex, tool, जो भी है, वो सब कुछ, वो सब के सब real account हो जाएंगे, अब मैं भी दिख गया, और मेरा सारा asset भी दिख गया, तो सर और भी कुछ बचा क्या KCC में, और भी कुछ बचा, हाँ सर अब जो वो nominal account है, अब जो भी बचा, nominal account है, क्योंकि यह दिखता नहीं है, पड़ है, अब बताओ क्या, सर ऐसा क्या है KCC में, जो दिखता नहीं है, पड़ है, तो मैं बच्चों तुम से fees ले रहा हूँ, वो तुमको दिखेगा नहीं, अच्छा मैं रेंट देता हूँ, वो रेंट की जाती है, तो वो जो चीजे, जैसे advertise का खर्चा, जैसे application के developer को जो दिया जाने वाला commission, या तमाम चीजे हैं, वो सब तुमको नहीं दिखेगा, कि यह सब खर्चे भी है, यह सब income भी है, so profit and loss, income and expense, क्या बोला, मैंने, मैंने बोला, income, मैंने बोला, income, और expenditure, यानी आमदनी और खर्च या लाब या हानी, profit या loss, क्या बोला पैरे, आमदनी या खर्च, income बोले तो सरामदनी, expenditure बोले तो सरखर्चे, profit बोले तो लाब, loss बोले तो हानी, इस बरकार से income, expenditure, profit and loss, यह तमाम चीजे हैं, जो है, वो सब के सब होते तो हैं, करने तो परते हैं, लेकिन तुम personal account तो personally हो गया, हाँ, हाँ, सर, इसका, इसका मैं रटा मार रही थी, समझ कुछ नहीं आया था, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, यहां कुछ भी रटा नहीं मारना है, समझ, तो मैं क्या बोल रहा था कि यह समझो, income, जो भी है, expenditure जो भी है, मतलब यह होते तो हैं, लेकिन यह तुमको दिखाई नहीं देते, सो ऐसे समझो, जैसे तुम किसी भी संस्था में देखते हो, तो परसंत तो तुम्हें दिखता है, real वाला भी तुम्हें दिखता है, लेकिन कुछ ऐसा है, जो दिखता है, लेकिन वो होता है, तो ऐसी तमाम चीजें, जो जो दिखता ही न नाममात्र के लिए है इन चीजों को, हाँ, अच्छा, very good, sir, आप जो आज बताए हैं, ये कभी नहीं भूलेंगे, अच्छा, कोई बात नहीं, चलो, मत भूलना, ये समझो, तुम्हें क्या बोल रहा था, कि जितने भी income, expenditure, profit and loss हैं, भाई, वो nominal account है, मतलब आमदनी और खर्च nominal account मतलब क्या, क्या कहोगे भाई, nominal account मतलब क्या, आमदनी खर्च, तो क्या बोल रहा हूँ मैं, nominal account मतलब क्या, आमदनी और खर्च, clear है, बता दो सब को, हमको, कि सभी लोग कि ये आमदनी और खर्च समझ में आ गया, जल्दी से बता दो, जल्दी से, आमदनी और खर्च हुआ ठीक है तो यह जो चीज में आप तो देकर न है इसे जाला र Commerce salary account में वह सेलरी अगर मिला तो income salary आगर धें सेली अगर hats are salary अगर मैं दे रहा हूं तो खर्चाए salary कर में ले रहा हूं तो income है बैटकाँट में रहा हूं दे रहा हूं तो expense है रियंट अगर में दे रहा हूँ ले रहा हूँ दे रहा हूँ ले रहा हूँ इंट्रेस्ट दे रहा हूँ ले रहा हूँ वेजेस दे रहा हूँ ले रहा हूँ बैटेट्स bad debts मतलब पैसा डूब गया, loss हो गया bad debts मेरे बच्चों क्या हो गया, loss हो गया इसी परकार bad debts recover हो गया वापस से डूबा हुआ पैसा मिल गया वापस से डूबा हुआ पैसा मिल गया तो भाई income हो गया, वापस से डूबा हुआ पैसा मिल गया तो मेरे बच्चो ट्रेडिशनल विद्वान जितने हुए, उन सभी विद्वानों का पूड़ा का पूड़ा कांड हम लोग समझ के बैठे, है ना, सर बैट डेट्स रीकवर भी हो सकता है, हाँ रीकवर हो सकता है जैसे मानलो कि कोई बच्चा है, वो मेरे से एक महिना पढ़ भाई वहां तो ठगने वाले बहुत बड़े बड़े बैठे हुए, वापस से वो मेरे इंस्टिजूट में फिर से आ गया, और मैंने का भाई तुम्हारा तो एक हजार डिव दिखा रहे है पिछले महिने का, जल्दी से वो किलियर कर लो, फिर वो पिछला महिने का पैसा भ हो गया, यह मतलब इंस्टिजूट के एक्जामपल से समझा रहा हूँ, ज्यादा डीप में मत सोचना कुछ भी, है ना, तो कुछ भी है जो मतलब एक तरह से डिसकाउंट ही है, तो डिसकाउंट ही है, हम दे रहे है तो नुकसान है हमारे लिए, हमको मिल रहा है होगे हो हमारे लिए, तो कहीं भी फाइदा, नुकसान, कुछ भी है, तो यह सब के सब क्या है, नॉमिनल एकाउंट है, मुझे लगता है यह सब समझ में आ गया होगा, अपने एक काम करो, नोट्स को थोड़ा बहतर बनाते हैं, है ना, अपनी जिंदगी जीने के लिए, कि के लिए बच्चों, अपनी जिंदगी को बहतर बनाने के लिए, कंक्लूजन, देखो हम लोगों का काम क्या है, पढ़ना, तो क्योंना ढंग से पढ़ें, बस मेरा इतना ही सा कहना है, तो कंक्लूजन, अब इसी को एंजवाइबल बनाना है, मेरे बच्चों, बढ़ाई को बना लो जिंदगी में सब आसान है, बस ये बताओ, कंक्लूजन क्या निकला, सर अभी तक जितना डिसकसन किये हैं, सब को याद है, इपर सभी बच्चे बता दीजे, अभी तक जितना भी डिसकसन किये हैं, सभी बच्चों को याद है, एक एक बच्चों को याद है, तो कं पाइ ट्रेडिशनल एप्पोच ट्रेडिशनल एप्पोच से कितने सारे एकाउंट होगे तीन तरह के एकाउंट होगे सबसे पहला A Personal एकाउंट P Real एकाउंट और C Nominal एकाउंट कितने हो गया? Personal, Real और Nominal Done वो गया? Finally बता दो Conclusion किलियर हो गया? Personal एकाउंट यह याद रखना यह conclusion याद रखना जितना भी बात हुआ है उसका नीचोड यही है कि बही ट्रेडिशनल लोगों ने परंपरागत तोर पे एकाउंट को कितने भागों बाटा तीन भागों बाटा पर्सनल, रियल और नॉम्नल पर्सनल बोले तो व्यक्ति और संस्था रियल बोले तो एसेट अरे बोलना, रियल बोले तो एसेट पर्सनल बोले तो व्यक्ति यानि पर्शन और संस्था बोले तो और्गनाईजेशन और नॉमनल बोले तो प्रॉफिट लॉस इंकम एक्स्पेंस डन बता दो इससे आसान और कुछ है जल्दी से बता तिरों चीज डन conclusion समझ में आ गया conclusion बस इतना ही याद रखना बाकी जो भी deep में पढ़े वो पढ़े लेकिन conclusion इतना ही याद रखना बस हो गया चलो बहुत अच्छी बात है चलो बच्चो अब एक good news है good news यह है कि हम लोगों का traditional approach खतम हुआ और अब हम लोग modern approach पढ़ेंगे जो की बहुत ही चो दिखो by modern approach को हम लोग क्या कहते हैं American approach या concept so American approach या American concept भी इसको हम लोग कहते हैं मेरे बच्चों ध्यान से देखना मेरे एक सवाल का जवाब दो traditional concept के हिसाब से account को कितने भागों माटा गया जल्दी से जवाब दो जल्दी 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 mobile से निकल के मारेंगे जल्दी बता जल्दी बता traditional approach से कितने तरह के account देखो बताई नहीं रहा फिर मजा नहीं आएगा हाँ very good सब ने बताया तीन very good सब को सब पढ़ने वाले हो सब पढ़ने वाले हो सब धूम मचा दोगे देखो इधर हाँ एक और बात मेरे बच्चों मैं तुम लोग को एक सच्चाई बताऊं वो जो question है तुमको दुबारा से दिखता है कि तुम लोगों को मैं तुम लोगों को सच में एक अच्छा question दिया था वह तुम लोगों ने जब टेश्ट दिया होगा तो तुमको लगा होगा कि वो कैसा होता है मैं ग्रूप में भेजूँगा आया ही नहीं था कुछ बच्चों को थोड़ा सा टेक्निकल प्रॉब्लेम हुआ है कोई कोई बात नहीं कोई बात नहीं कोई बात नहीं तो मेरे बच्चों मैं दुबारा से वो चालिस-चालिस क्वेश्चन एक बार में पूछने से अच्छा है कि पांच-दस क्वेश्चन करके पूछूं और छोटा-छोटा टेस्ट लूँँ समझ पा रहे हो ठीक है मैं उसका आंसर भी सेंड कर दूँँगा आज भी होगा एकांटी क्वेश्चन का अरे सर्प्राइज कभी भी होगा कभी भी मतलब ऐसा है कि तुम पता चला कि तुम बांस पे चड़ा है टेस्ट का नोटिफिकेशन आ गया बही कहीं भी कुछ भी हो सकता है बात देखो इदर अब समाझ इतर अमेरिकन अप्रोच अमेरिकन कनसेप्ट तो मेरे बच्चो मेरे बच्चो अमेरिकन कंसेप्ट क्या कहता है चलो इसके बारे में कुछ लिखते हैं ऀप ऐस पर कि are as governor approach एज पर modern approach, there are 5 types of account, मेरे बच्चों जल्दी से बताओ, American approach के हिसाब से कितने तरह के account हो गए, American approach के हिसाब से कितने तरह के account हो गए, 5, याद रहेंगे, American approach के न तरह के account हो गए, 5, clear है मेरे बच्चों, बहुत अच्छी बात है, और बताओ traditional वाले के हिसाब से, जल्दी से बताओ traditional वाले के हिसाब से, और ये तो modern वाला है ना, modern वाले के हिसाब से तो 5 है, ये तो अपने को भी समझ में आ गया, ठीक है सर, modern वाला, नवका जो विद्वान सब हुआ, उसने बोला 5, लेकिन पुरन का वाला सब क्या बोला, त तो पुरन का वाला सब, ये जो traditional वाले लोग है, इनके हिसाब से कितने हुए, तो इनके हिसाब से 3, इनके हिसाब से 3, clear, so मेरे बच्चों याद रखना, तो नए वाले के हिसाब से कितने सारे एकाउंट, 5 तरह के एकाउंट, अब मैं इन एकाउंट को कैसे सो करना चाहता ह देखो, ये 5 तरह के कैसे कैसे हैं, कौन कौन से है, मेरे बच्चों, अब जो मैं यहाँ पर बनाऊंगा, कुछ बनाने वाला हूँ, तो उसको न, वो क्या बोलते हैं, हसना मत देखके हैं, न, देखो इदर, मैं बना रहाँ, star, आइपेड पर हमारा पहला star है, बस जो हसेग इसका दांत तूट जाएगा, अरे वाह, ये गरवडा गया, देखो हसना मत भाई, जान पूझ के हम नहीं किया है, गरवडा गया है, थोड़ा सा रुख जाओ, हाँ, ये अच्छा हो गया, न, अरे ये थोड़ा सा मतलब देखो, इसको, अच्छा डू को, इसको सीधा कर ही देते हैं, तुम लोग हसरा है, हमको पता चल रहे रहे पे हुदा सब, तुम लोग हसरा है रहे हम पे, देखो, तो ये जो है, इसको हम ले आए सेंडर में, चलो, ये रहा है स्टार, और हसो मत वर नाम ले आएंगे नबका वाला स्टार, देखो, हमारे पास ये वाला भी स्टार सब है, देख इदर, ये हमारे पास स्टार सब है, ये वाला स्टार ले आएंगे, हटाओ, तुम लोग बहुत हसता है रे बेहुदा देखो देखो अब हसो इसको मिटाई यह देते हैं कि बेहुदा सब हास रहा था बताओ क्या समझ रखा है रे स्टार नहीं मिलेगा चलो देखो देखो बेहुदों अब हसो अब हसो यह स्टार कैसा है बताओ हमको यह मैंने बनाया स्टार अब यहां पर जो नए वाले लोग है उन्होंने कहा कि भाई कितने तरह के तो पांच तरह के तो ये हमारे सामने आ गया स्टार, स्टार जैसा है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है, तो मेरे बच्चों, अब यहां पर क्या है, कि जरा समझो, पांच तरीके के एकाउंट के बारे में बोला गया, कौन कौन सा सर, सबसे पहले मेरे बच्चों, एक होता है एसेट एकाउंट एक क्या होता है मेरे बच्चों, एसेट एकाउंट, पहला एकाउंट समझ में आ गया, एसेट एकाउंट, पहला एकाउंट कौन सा बताते एक बार, एसेट एकाउंट, एक एकाउंट होता है मेरे बच्चों, एक्सपेंस एकाउंट, एक कौन सा एकाउंट, एक्सपेंस एक एक्सपेंस एकाउंट और मेरे बच्चों उसके बाद लाइबिलिटी एकाउंट इनकम एकाउंट और मेरे बच्चों क्यापीटल एकाउंट इनकम एकाउंट इनकम एकाउंट और मेरे बच्चों इसके लिए धरथी पर मैंने मौझूद किया केसी जुगार किया मौझूद किया मैंने के सी सी जुगार और के सी सी जुगार के थुरू तुम इसको याद रखोगे मुझे बताओ भाविल का पहला दोनों अक्षर कौन सा है भाविल और कॉंसोनेंट समझते हो ना मेरे बच्चों भाविल का पहला दोनों अक्षर कौन सा है वाविल का पहला दुनों अक्षर कौन सा A E ठीक है और मेरे बच्चों LIC में पैसा हर घर से जमा होडा होगा ये भारत सरकार की संस्ता है LIC तो मेरे बच्चों इसको तुम ऐसे याद रखोगे LIC A E क्या बोलोगे LIC और A E मेरे बच्चों LIC को अलग रखो और A E को अलग रखो और बीच में लगा दिया versus अब लराई ठीड गई किसके बीच में भावल के पहले दुनों अक्षर में और LIC में अब मेरे बच्चों LIC versus A E क्या बोलोगे कैसी जुगार LIC versus A E अब बोलोगे फिर से बता ना नए वाले बिच्वानों ने भाई नए वाले बिच्वानों ने क्या जुगार दिया LIC versus A E क्या बोला LIC versus A E पहल का पहला तुनों अक्षर तुम कभी भूलोगे नहीं और LIC को तुम वैसे भी नहीं भूलोगे very good तो यह हो गया LIC versus A E मेरे बच्चों L से क्या हो गया so L से liability L I से income C से capital LIC हो गया और A E asset or expense मेरे बच्चों done तो पांचों account हम लोगों का done हो गया और अब मेरे बच्चों यह जो है तुम्हारे सामने है मुझे बताओ कि क्या तुम लोग समझ गए अब एक बात सुनो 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 ध्यान से सुनो asset जानते हो की नहीं बताओ asset संपत्यों के बारे में मुझे बताने की L I C very good जिंदिगी के साथ भी और जिंदिगी के बाद भी तो मेरे बच्चो asset समझाने की जरुवत नहीं है मेरे बच्चो सुनो basic अच्छे से पढ़ने का क्या फाइदा होता है वो सुनो basic अच्छे से पढ़ने का chapter number 2 को अच्छे से पढ़ा दिया है तो देखो उसका क्या फाइदा है asset बताने की जरुवत है बता दो एक बार कमेंट करके, क्या मैं एसेट बताऊं, एसेट किसको कहते हैं, क्या मुझे बताने की जरुवत है मेरे बच्चों, नहीं, सब ने का no sir, no sir, no sir, no sir, no sir, no sir, क्या तुमने कभी capital का नाम सुना है बिल्कुल सर capital मैं बताऊँ नहीं बताने की जरत है सर सर मैं expense बताऊँ नहीं सर आप मत बताऊ सर मैं income बताऊँ नहीं सर हम लोग chapter number 2 को बहुत अच्छे से पढ़े हैं सर liability बताऊँ कुछ भी मत बताऊ सर यह सब सारे के सारे नाम सुने हुए हैं यह सारे के सारे नाम सुने हुए हैं और जानते यह होता है बेस अच्छे से पढ़ लिया तो आगे बहुत इसली बढ़ेंगे पहले ही बता रहा था कि बहुत इसली हम लोग बहुत स्पीड में चलेंगे ना सो मेरे बच्चों एक दम जहां भी समझ में ना आए और कुछ लोग कमेंट नहीं कर पाड़े हो तो कमेंट करना सभी लोग कमेंट करना और एक बार चलो यह बताओ यह क्लियर है पांचों का पांचों एकाउंट कैसे याद रखो के कि लाइसी वर्सेज एई कैसे कि याद रखो कि लाइसी वर्सेज एई मेरे बच्चों मुझे ऐसा लगता है कि मैंने बहुत अच्छा काम किया है यह कैसा लग रहा है तुम लोगों को बताओ तो एक बर 2 बहुत अच्छी बात कुरता आए सूपर से ऊपर गजब तो इस प्रकार से हम लोगों ने भॉकाल है अरे यह वाला दो आग लगा दिया चलो अच्छी बात है ठीक है तो बच्चों के भॉकाल तुम लों को अच्छा लगा होगा ये ऐसा हम उम्मीद करते हैं तो ये रा एसे ट्राविटी एक्तम एलाएजी वरसे गरता उडा दिये वेडी गुड बहुत अच्छी बात एक्तम भई ओनलाइन में भी इतना अच्छा मॉल बना के कौन पढ़ता है वाइज एलेवेंद के बच्चे इतना अच्छा ओनलाइन पढ़ेंगे हमने कभी नहीं स अच्छी बात है धूम मचा देंगे चलिए तो मेरे बच्चों यहां से हम लोगों का एक टॉपिक समाप्त होता है एक पढ़ाव समाप्त होता है अच्छा अच्छा ओफ-लाइन तो करिये सर इससे भी अच्छे से पढ़ा ही करेंगे वेरी गुड बहुत अच्छी बात है स साइट टीचर भी तो मस्त हैं हम तो को मस्त दिखाई दे रहे कर ला इस चीव अच्छी बतलब टीचर को मस्त कहने के जुडम में तुमको कैद की सजा हो सकती है देखो इधर तो मेरे कहने का मतलब यह है कि हम लोगों ने एक पढ़ाव मेरे बच्चों पार कर लिया और वो जो पढ़ाव है वो पढ़ाव है वो है क्या बोलते उसको वो है इतना हशी मजाग हो गया है मोहल ही बनल यह बाहर बारी सो रही है क्या मौसम है फिर लगता है किसी का यार हस रहा है चलो बहुत दिन कर वात हसा है पीच में हुआ भी नहायीं था एक दो दिन के क्याप के बाद हसना भी चाहिए तो मेरे बच्चों अब यहां पर जो है वह वह एक टॉपिक समाप्त होगे हम लोगों का कि भाई जो जो एकाउंट कितने तरह के हैं वो हम लोग समझ गए तो मेरे बच्चों अगर हम बात करें ट्रेडिशनल कंसेप्ट की हां तो ट्रेडिशनल कंसेप्ट में एकाउंट कितने तरह हैंगे ? cities Hmmm आज हम लोग इसका रूल नहीं समझे चोब कि अप फिर एकसीटमैंट समाप्त हो जाएगा तो आज मेरे बच्चों आप लोग इसको बहूत अच्छे से 我們 सामिल करो हम् लोगों यह एक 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 हकाउंट क्या होता है, real account क्या होता है, nominal account क्या होता है, और, कल वाला class miss मत करना, क्योंकि कल के class में हम लोग समझेंगे, कि भाई इसका rule कैसा है और क्यों है, यह धरती पेस का rule ऐसा क्यों है, यह तमाम चीजों के ऊपर हम लोग discuss करेंगे.